JAGTE RAHO. किसी ने गीता का श्लोक भेजा कि जब अर्जुन को विराट रूप के दर्शन हुए, महाभारत के युद्ध में कृष्ण ने जब विराट रूप के दर्शन दिए तो अर्जुन भयभीत क्यों हो गए? तुमने जो चित्र बनाए हैं पुस्तकों में, चित्र भगवान कृष्ण का विराट रूप, सैकड़ों मुंह बना दिए, बहुत बड़ा बना दिया, कितना भी बड़ा बनाओ आखिर एक तो लिमिट होगी, सीमा होगी। ऐसा दर्शन नहीं हुआ था। ये तुम्हारी कोरी कल्पनाएं हैं। जिस दिन तुम्हें भी उसका अनुभव होगा ना, तो तुम भी पहले डरोगे, कपोगे, हो सकता है तुम लड़खड़ा कर गिर जाओ, क्योंकि सामने एक ऐसा अस्तित्व खड़ा होगा जहां तुम्हारी पूरी की पूरी अस्मिता गिर, गिर, गिर जाएगी, पूरी अस्मिता खो जाएगी। और जहां तुम्हारी अस्मिता खो जाए तो ध्यान से देखना, सीधे साधे शब्दों में, शुद्ध भाषा में, वो तुम्हारी मौत ही तो हुई। परमात्मा और मौत, इनमें बहुत ज़्यादा भेद नहीं है। मौत बनकर भी तो परमात्मा ही आता है, और केवल मौत ही नहीं, जीवन बनकर भी वही आता है। तुम्हारे भीतर श्वास के रूप में वही तो आता जाता है। तुम रात को सो जाते हो, लेकिन वो तो भीतर जागा रहता है, तुम्हारी धड़कन में धड़कता है। जीवन में भी वही है और मौत में भी वही है। तुम सो गए, मस्तिष्क सो गया, लेकिन स्वप्न तुम देखते हो ना। कोई तो ऐसा विद्यमान है, दूर अंधेरे में कहीं तो लो जल रही है, कोई तो है जो जीवंत है वहां पर भी, तुम्हारे सोने के बाद भी। तो जीवन में भी वही है और मौत भी वही है। इसलिए मैंने तुम्हें पहले भी कई बार समझाया है कि प्रश्न आंख खोलने का है, चाहे जीवन जीते हुए खोलो, चाहे मौत के क्षण में। और यह मत सोचना खुलेगी नहीं, खुलेगी और स्वयं खुलेगी। मेरी खुली तो तुम्हारी भी खुलेगी। जीवन में नहीं ना सही, मौत के क्षण में खुलेगी, लेकिन मौत के क्षण में खुली आंख तुम्हें दुख देगी, घनघोर पीड़ा देगी। तभी तुम रोओगे, चिल्लाओगे, हाय कितना सुंदर जीवन था जीने के लिए, मैंने यूं ही व्यर्थ गवा दिया।
वो तुमने कहानी सुनी हुई है ना तुम्हारे पंडितों पुरोहितों के मुख से कि मृत्यु के समय में कंठ में ऐसा दर्द होता है जैसे हजार बिच्छुओं ने इकट्ठा डंक मारा हो। झूठ है वो, उन्होंने शास्त्र की रटी रटाई कहानी सुना दी, किसी मूड ने कभी कहानी बना दी हो। ऐसा दर्द नहीं होता। तुम जिस क्षण जागोगे उस क्षण तुम्हें उस दर्द का भी पता चल जाएगा। ये दर्द नहीं होता कि बिच्छू काट रहे हैं, ये भी दर्द नहीं होता कि जीवन बीच में से सरक गया, निकल गया। दर्द केवल इतना होता है, हाय कितना सुंदर जीवन था, परमात्मा ने एक अवसर दिया था जीने के लिए और मैंने व्यर्थ गवा दिया, कंकड़ पत्थर बटोरने में गवा दिया, और तुमने सभी ने व्यर्थ ही गवाया है। और जिन्होंने वो जीवन गीत गा गा कर बिताया है ना, उन्होंने भी व्यर्थ गवाया है। गीत तुम्हारा ही गीत तुमने सुना है ना गीत, लूट लो जिसका दिल चाहे, मैं शोर मचाऊं गली गली, और कृष्ण नाम के हीरे मोती मैं बिखराऊं गली गली। वो बोलने से कुछ नहीं होता है, जीवन जीना पड़ता है। उस बोलने में ही ये पता चलता है कि तुम जीवन जीने से चूक रहे हो और कुछ हीरो के पीछे पड़े हैं, कुछ धन संपदा के पीछे पड़े हैं, कुछ स्त्री पुरुष के पीछे पड़े हैं, तुम कृष्ण नाम के पीछे पड़े हो। जीवन तो व्यर्थ का व्यर्थ ही है, कुछ भी तो अंतर नहीं है। दो कारणों से ही ये गीत गाया गया। आंखें खोलो देखो, पहला तो कृष्ण नाम की दुकान चल रही है, गीत गाओ चढ़ावा आएगा, पद प्रतिष्ठा होगी, मान सम्मान होगा, महात्मा बनेंगे, हलवा पूड़ी मिलेगा। और दूसरा, तुम भयभीत हो भविष्य से, मरने के बाद क्या होगा, कहीं नरक में तो नहीं जाना पड़ेगा, चलो थोड़ा मक्खन ही लगा लें भगवान को। दोनों ही स्थितियों में तुम चूक जाते हो जीने से। तुम भयभीत हो तब भी तुम चूक रहे हो, तुम यहां धन बटोरे जा रहे हो, जीना चूक जीने से चूक रहे हो। यहां ना तो भूतकाल है ना भविष्यकाल, किसकी चिंता करे जा रहे हो? यहां तुम जीते हो तो वर्तमान में, केवल यहां वर्तमान काल है, और तुम सभी या भूत की स्थितियों को याद कर करके दुखी रहते हो या भविष्य की चिंताओं से दुखी रहते हो। और भविष्य की चिंताएं ज़्यादा हैं, और इस जीवन की भविष्य की चिंता हो तो कुछ कहने की बात है। तुम्हारे सारे धार्मिक लोगों को मृत्यु के बाद के भविष्य की चिंता है, मृत्यु के बाद क्या होगा।
किस लोक में जाएंगे, स्वर्ग जाएंगे, नरक जाएंगे, बैकुंठ जाएंगे। ये जितनी कथाओं में तुम जाते हो, नाचते हो, कूदते हो, हलवा पूड़ी बांटते हो, ये तुम्हारी बैकुंठ की टिकट ही तो अपनी पक्की कर रहे हो, लेकिन मिलती किसी को नहीं। सारा बैकुंठ, स्वर्ग, गोलोक, वृंदावन सभी तो यहीं है, लेकिन किसी पागलों की दौड़ में तुम लग जाते हो और पूरा जी, जीवन वो दौड़ चलती रहती है। यहाँ वर्तमान, यहाँ मौत भी आती है तो वर्तमान में आती है। कभी ऐसा हुआ देखा है तुमने कि कोई व्यक्ति ये कहे अस्सी वर्ष का हो गया कि मैं नब्बे वर्ष में दस वर्ष बाद मरूंगा? नहीं, जिस दिन वो मरेगा उस दिन आज ही मरेगा। भविष्य में कभी कुछ नहीं होता, ना मौत ना जीवन। तो अर्जुन को जो भयभीत हुआ अर्जुन, इसलिए नहीं हुआ कि वहां कृष्ण खड़े थे विराट रूप में। मान लो तुम अपने एक मित्र, तुम्हारे सामने तुम्हारा मित्र खड़ा है, तुम पाँच फुट के हो, वो साढ़े पाँच फुट का है। अगर तुम्हारा मित्र साढ़े पाँच फुट की जगह पर पंद्रह फुट का हो जाए, पचास फुट का हो जाए, तो तुम्हें कौन सा फर्क लगेगा? तुम रोज जानते हो अपने मित्र को। लेकिन ऐसा नहीं था। वहां अपनी मैं, अपना अहम, अपनी असीमिता सारा गल गया। वहां तुम विलीन हो गए, वहां तुम बह चले। एक पानी की बाढ़ आई, जलजला आया, सुनामी आई और वहां तुम्हें लेके चल पड़ी। तब तुम भयभीत हो गए। जिस दिन तुम जाने को यहां से सरकोगे उस दिन भय लगेगा, उस दिन कांपोगे। जीवन भी वर्तमान में घटता है और मौत भी वर्तमान में घटती है। इससे पहले कि मौत आ जाए तुम जीना सीख लो, जान लो उसे जो जानने योग्य है, वरना मौत के क्षण में कष्ट होगा। और एक बार, अगर एक बार जीना आ गया तो फिर तुम जियोगे और हंसोगे भी, स्वयं पर, दूसरे पे नहीं। अपनी मूर्ता पर हंसोगे कि कैसे पागल थे, इतना सुंदर जीवन व्यर्थ गवाए जा रहे थे, कंकड़ पत्थर बटोरने में लगे थे। पहले तुम भागते थे और तुम्हारे आसपास रहने वाले लोग यानी तुम्हारे घर परिवार वाले आनंदित रहते थे। तुम मेहनत करते थे, वो फल लूटते थे। और जागने के बाद, सत्य का भान होने के बाद तुम आनंद लूट जा लूटने जाते हो कि चलो अच्छा हुआ, देर आए दुरुस्त आए, जीवन का आनंद लूटना आ गया। तुम हंसोगे स्वयं पर और बाकी लोग उदास हो जाएंगे, चिंतित हो जाएंगे कि क्या हो गया इनको, इतनी मस्ती, कहीं पागल तो नहीं हो गए। मैं तुम्हें जो भी सुना रहा हूं वो कई स्तरों की बात है।
कई लेवल, कई तल, जो बिल्कुल कच्चे घट होंगे ना, कच्चे, उन्हें मेरी बात केवल नास्तिकता दिखाई देगी। वो कहेंगे नास्तिकता है, भविष्य की स्वर्ग को नकार दिया, बैकुंठ को नकार दिया, गोलोक को नकार दिया, कृष्ण राम सबको नकार दिया, वो कहेंगे ये नास्तिक है। और जो दूसरे तल में होंगे उन्हें कुछ अच्छी कहानियां दिखाई देंगी कि कुछ अलग हटके बोला जा रहा है। तीसरे तल वालों को बुद्धि के तर्क दिखाई देंगे कि तार्किक व्यक्ति है, हर बात में तर्क करता है। और चौथे तल वाले को परमात्मा मिलेगा, बुद्धत्व मिलेगा कि वो बुद्धत्व को प्राप्त हो जाएंगे, परमात्मा को प्राप्त हो जाएंगे, परमात्मा में हो जाएंगे। और आखिरी वालों को, आखिरी वालों को तो जीना हो जा, जीना आ जाएगा। वो कहेगा कि उसे जीवन जीना आ गया, आज का जीवन, वर्तमान का जीवन। वो बुद्धत्व से भी एक हाथ ऊपर हट गए, ऊपर उठ गए, उन्हें समझ आ गया वही परमात्मा है। तुम क्या पाते हो मुझे सुनकर, यह तो तुम्हें देखना है ना। मैं तो तुम्हें केवल जीना सिखाता हूं वर्तमान में, तुम्हें वर्तमान पकड़वाता हूं और तुम बार बार उसी वर्तमान से चूक जाते हो। मैं तुम्हें आज अभी कुछ सुना रहा हूं और तुम सोच रहे हो मैं ठीक बोल रहा हूं। तुम्हारी बुद्धि स्वयं को जीने में नहीं जा रही, बल्कि इस विषय में जा रही है कि मैं ठीक बोल रहा हूं, तो फिर तुम चूक गए। तुम सोच रहे हो तुम भी जियोगे, वर्तमान में जियोगे, और जैसे ही तुमने यह सोचा कि तुम भी वर्तमान में जियोगे, तुम चूक गए। वर्तमान में जियोगे, जियोगे का मतलब है भविष्य में तुम आ गए, भविष्य के सपने, फिर सपने बुनने चल दिए। तुम्हें विचार नहीं बनाना था, तुम कल सुखी होगे यह सोचते ही तुम चूक गए। तुमने आज तक हजारों वचन पढ़े, कई पुस्तकें पढ़ी, कई कथाएं सुनी, हर बार यही सोचा कि अब हम कल सुखी हो जाएंगे। तुम बार बार चूक जाते हो और मैं तुम्हें जगाना चाहता हूं। मूर्छा में से जीवन का सूक्त हाथ से निकला जाता है, बहुत हो गया कल पर डालना। यह जीवन तुम्हें उलझाता है, तुम्हारे सारे धर्मशास्त्र तुम्हें उलझाते हैं भविष्य के प्रति। और जो उलझाता है ना, जो तुम्हारे अंदर बैठा है उलझाने वाला, वो है तुम्हारा मन। और वो मन ही तो तुम्हारी माया है।
जगत मिथ्या, ब्रह्म सत्य है, जगत माया, सुना है ना मायावादी। ये क्या है? ये तुम्हारा ही तो मन है जिसको तुमने कहा है ना संसार माया। वो माया नदी पर्वत नहीं है, वो माया संसारिक भौतिक वस्तुएं नहीं है, गाड़ी कोठी बंगला ये माया नहीं है। माया तुम्हारा मन, मन का जो कल्पित संसार है। तुमने कबीर को सुना ना, जो घर फूके अपना सो चले हमारे साथ। कौन सा घर? क्या ये बिल्डिंग फूकने की बात हो रही थी? तुम्हारी झोपड़ी या तुम्हारा महल फूकने की बात हो रही थी? उससे क्या होगा? अगर तुम्हारे घर में एक बहुत बड़ी अलमारी पड़ी है, हीरे जवाहरात, नोट, सोना चांदी, तुम उसे फूक दोगे तो क्या आसक्ति चली जाएगी? क्या तुम धार्मिक हो जाओगे? क्या मन तुम्हारा धर्म की राह पे चल पड़ेगा? कुछ भी तो नहीं, आसक्ति और बढ़ जाएगी। तुम एक दृढ़ निश्चय कर लोगे, पहले एक अलमारी थी अब मैं चार भरूंगा। उस मन, उसकी बात नहीं हो रही। मन जो यहाँ पर मन से संसार बसाया हुआ है उसकी बात हो रही है। जो घर फूके अपना, दिमाग में बनाया घर, मन में बनाया संसार, यही माया है। तो जो किशन के ने विराट रूप दिखाया, वो विराट वो नहीं था जो तुमने पुस्तकों में देखा है। मान लो वैसा ही रूप एक कृष्ण बना के आ जाए, कोई भी व्यक्ति बना के आ जाए जो सौ फुट दो सौ फुट ऊपर हो, हो सकता है सौ दो सौ फुट तो तुम्हारी आंख ही उसका चेहरा ना देख पाए, और तुम्हें ये पता हो कि ये कृष्ण सामने खड़े हैं, ये बड़े होते चले गए, तो तुम क्या डरोगे? कुछ भी तो नहीं। तुम्हारे सामने कृष्ण खड़े थे, वही बड़े हो गए। वो डर नहीं था। डर तो था कि एक ऐसा अस्तित्व सामने खड़ा जहां तुम ही बह गए, जहां तुम ही ना बचे। एक बाल्टी पानी बड़ी थी, अब वो पानी इतना विशाल काय रूप लेके खड़ा हो गया कि तुम्हें बहाने लग गया, तुम उसमें बह चलो। वो डर था। तुम्हारी मैं का खोना डर है, दूसरे का विराट होना डर नहीं है, तुम्हारे अस्तित्व का बह जाना डर है। आज इतना ही, शेष किसी और दिन। अंत में तुम्हारे भीतर बैठे परमात्मा को मेरा नमन। तुम सभी जागो, JAGTE RAHO.